मैं आपको एक ग्जामपल देता हूँ बढ़ा सिंपल सा रियल लाइफ जिससे आप सब लोग अराम से रिनेट करता हूँ तो आज से दो-तीन साल पहले एक न्यूज आई थी जो मैंने एक न्यूज पेपर में बढ़ी थी आप में से बहुत सारे लोगों ने शायद पढ़ी होगी और ऐसी न्यूज आती रहती एक स्टूडेंट था ट्वेल स्टैंडर्ड का ब्रिलियंट स्टूडेंट उसने अपन कि अपनी सारी प्लानिंग कर लिए कि जब मेरे 98% आएंगे तो मेरा इस कॉलिज में अधिशन होगा फिर मैं यह करूँगा फिर मैं वो करूँगा ऐसे सारी प्लानिंग करता से ला गया एक्जाम्स हुए रिजल्ट्स हाए उसकी परसेंटेज आई 96% और उस लड़के ने स पर लेकिन अगर मैं बात करूँ उन स्टूडेंट्स की चो नंबर कम आने की वज़े से डिप्रेशन में चले गए परिशान हो गए जिन्दगी से हार गए जिनका कॉन्फिडेंस जीरो हो गया जिनको कुछ सबाई नहीं आ रहा कि हम आगे क्या करें तो ऐसे कितने आपको example दो education से related जिसकी मैं बात कर रहा हूँ तो क्या हो आप imagine करो एक cricket का match चल रहा है आप यहाँ पर बैटिंग कर रहा है आप student हो पीछे कोई wickets नहीं है यह life का game है cricket का game नहीं है cricket से related है मैं आपको example दे रहा हूँ लेकिन यह जिन्दगी है आप यहाँ पर बैटिंग कर पीछे कोई wickets नहीं है कोई wicket keeper नहीं है कोई और players नहीं है सामने से life है जिन्दगी है जो एक के बाद एक ball factory चली जा रही है बॉल आ रही है एक बॉल आई आपने बैट कुमाया वो बॉल छूट गई पीछे निकल गई पीछे निकल गई अब आप क्या करोगे सुसाइट कर करोगे एक बॉल छूट गई समय ना इस बात को जो मैं बोलने वाला हूं एक बॉल छूट गई सुसाइट करोगे आप पेरेंट्स हो आपके बच्चे से बॉल छूट गई क्या को उसको मर्जा क्या को वह उसको कि तू हार गया जिंदगी से हार गया अब तुछ नहीं कर सक बॉलख सकती वह है असली जिंदगी तो हुआ क्या एक बॉल छूट गई वो बॉल क्या थी वह एक अपॉर्चूनिटी थी जो नंबर की uppam में आपके सामने आ रही थी एक्जाम्स के रूप में आपके सामने आ रही थी किया ट्वेल्थ की एक्जाम्स हैं सामने से जिंदगी ने एक पूर्चुनिटी फैकी वो निकल गई मैं यह नहीं कह रहा वो पॉर्चुनिटी नहीं थी थी माल लिया नंबर आया थे तो ठीक है कुछ अच्छा हो जाता निकल भी गई या फर्क पड़ता है भाई यह गेम ऐसी है जहां पर मैंने आपको काना कोई विकेट्स नहीं है कोई आप चाहो भी तो इस जिन्दकी के खेल में आउट नहीं हो सकते तब तक जब तक कि आप मैदान को छोड़ करके भाग नहीं जाते तुमिया की कोई ताकत आपको हरा नहीं सकती अगर आप पिछ पे डटे रहो लाइफ का सिरव एक काम है वो एक के बाद एक बॉल फैक्टी चली जाएगी एक बॉल आई एक्जाम्स की निकल गई कोई बात नहीं एक दूसरी बॉल आईगी कोई और चीज़ की आईगी फिर कुछ और आईगी आरे हजारों बॉल आएगी जिन्दकी में ये बॉल्स क्या है अपॉर्चुनिटी जिसको आप बड़ा समझ रहे हो वो चोटी है और ज उको कोई बात नहीं तयार रहो बैट करके रोना नहीं है साइड में जा करके बैटना नहीं है कि मैं बिटमेत हो गया मैं लूट गया कि पिछ पे तूसरी ball miss तूसरी opportunity भी miss दुनिया की नजर में आप fail हो रहे हो लेगिन आप डटे होई आपको खेल समझ आ गया है जिन्दगी का आपको समझ आ गया है कि एक event में fail होने की विज़े से life में fail नहीं होते है एक event का end life का end नहीं है भाई life के अंदर हजारों लखों events आने वाले हैं और एक एक करके ball आ रही है तीसरी ball आई bad गुमाया फिर miss हो गई चौती ball आई bad गुमाया फिर miss हो गई पांची ball आई फिर bad गुमाया फिर miss हो गई छटी ball आई आगे बड़े लिया है छक्रा एक यी बॉल्मन पांच बॉल्स की कसर पूरी सारा खेल पलट जाएगा एक दिन के अंदर अंदर वो एक दिन हमज गए जिंदकी खेल है ज्यादा सीरिसली मतलो एक बॉल पे छक्का बढ़ गया उसके बाद भी बैठना नहीं है या मैंने चक्का मार दिया चक्का मार दिया वो दस साल पहले मैंने चक्का मारा था अबे क्या हो गया दस साल बहुत पीछे है आज क्या कर रहा है ये मैटर करता है तो करना क्या है चाहे बॉल छूटे या चक्का पड़े भाई खेलते रहो मरते दम तक जो life सामने से फैक रही है उसको देखते रहो ध्यान अपना life के ओपर रखो success की तरफ या failure की तरफ नहीं है ये temporary चीज़े हैं आएंगी जाएंगी आएंगी जाएंगी कोई matter नहीं करता जिंदगी खेल है इस खेल को खेलना है देखते रहना है अपनी नजरे गड़ाएं रखनी है एक की बाद एक बॉल आईगी और कोशिश करते रहना है जो कोशिश कर रहा है वो successful है जो ठक करके बैठ गया है वो failure है जो खुश होकर के side में बैठा हुआ है कि हाँ मैंने छक्का मारता चार साल के लिए वो भी failure है failure है भाई जिन्दा लाश है जिन्दा लाश है धर्ती के ओपर बोज है क्या कर रहा है बस एक छक्का लग गया बैठ गया जाकर के बस हो गया खेल खदम जिन्दगी का बस एक छक्का मारने के लिए आयते है जिन्दगी में और कुछ नहीं करना सौ छक्के क्यो नहीं हजार छक्के क्यो नहीं problem क्या है यह है जिन्दगी का खेल जिसको हमको समझना है जिसके अंदर हमको पक्के होना है और यह है positive thinking का असली मतला मतलब कि realistic positive thinking based upon fearless action बिना किसी डर के act करना है अब देखो ना आपका डर गायब stress गायब, depression गायब pressure गायब कि जब आप उपने दिमाग में आपने बिठा ली मेरी बाते अगर जो मैं बोल रहा हूँ कि भाई नंबर आ गए मेरे को अपनी तरफ से कोई कसर नहीं छोड़नी पढ़ाई हूए जान लगा दूँगा पढ़ने के अंदर अब पढ़ाई क्या चीज है जिंदगी में जो भी काम करूँगा उसमें जान लगा दूँगा और जो मैं चाहा रहा हूँ वो हुआ तो अच्छा है